हे गाइस देखो आज है ट्वेंटी सिक्स सितंबर संडे, मतलब अभी Market में दो दिन से हॉलीडे चल रहा था। भाई जब हॉलीडे चला तो मैंने सोचा कि कुछ नया मतलब सर्च करने की कोशिश करूँ, तो मैंने मैंने Market में कुछ नया देखा, मैंने कुछ नए स्टॉक्स को ढूंढ रहा था, देख रहा था, तो मैंने देखा एक छोटा सा स्टॉक। देखो एक, एक मिनट का स्टोरी बोलूँगा, आप स्टॉक के बारे में पूरा एक ओवरव्यू मिल जाएगा आपको, ओवरव्यू मिल जाएगा आपको। लगभग केवल पाँच रुपये का शेयर है ये। तो आज संडे को बैठे बैठे मैं ढूंढ रहा था, कोई काम नहीं था, तो पाँच रुपये का शेयर था जो कि Debt free था, Debt free था, एक रुपये का भी डेट नहीं है। दूसरी चीज़, एक भी शेयर प्लेज नहीं है, एक भी शेयर प्लेज नहीं है यहाँ पर। और प्रमोटर्स ने क्या किया, लगभग कि 25% से ज़्यादा हिस्सेदारी एक ही बार में खरीद लिया। देखो एक ही बार में अगर धीरे धीरे करके हिस्सेदारी खरीदी जा रही है तो समझ में आता है भाई हाँ धीरे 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 खरीद रहा है, नहीं डायरेक्ट यहाँ से यहाँ जंप मार दिया और लगभग 26% हिस्सेदारी खरीद ली। और पहले भी था, ऐसा नहीं कि प्रमोटर्स के पास पहले हिस्सेदारी नहीं था, था। और लगभग इसी वजह से स्टॉक भी लगभग एक साल में 16 गुना हो चुका है, 16 टाइम एक ही साल में हो चुका है। और अभी भी स्टॉक्स में बहुत ज़्यादा दम बचा है। तो देखते हैं, अभी तो स्टॉक केवल पाँच रुपये का है, केवल पाँच रुपये का है, सोचो। तो हो सकता है इन केस ये फ्यूचर में आपको प्रॉफिट दे सकता है या फिर मे बी लॉस भी दे सकता है। अब लॉस इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पेनी स्टॉक्स है। पेनी स्टॉक्स का एक फॉर्मूला है, पहले समझ लो, बहुत सिंपल और सरल है, कोई भी आपको समझा देगा। अगर पेनी स्टॉक्स अगर आपने 10 खरीदे हैं, केवल 10 पेनी स्टॉक्स आपने खरीदे हैं, तो सक्सेस रेशियो केवल 1 या 2 ही होता, बाकी 8 या 9 स्टॉक्स जो है आपको नुकसान ही देंगे, याद रखो। तो ये पेनी स्टॉक्स का एक सक्सेस स्टोरी है कि अगर आप 100 खरीदोगे तो 2-4 ही सही निकलेंगे, बाकी 90 या 95 जितने भी स्टॉक है वो सारे स्टॉक्स आपको लॉस देंगे। कुछ तो ऐसे पेनी स्टॉक्स रहेंगे जिनका नाम तक पोर्टफोलियो में आपको दिखाई नहीं देगा। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि भाई वो कंपनी खत्म हो चुके हैं, जड़ से खत्म हो गए वो, समझ रहे हो ना। जब उनका रूट ही नहीं है तो कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर कोई प्लांट भी था या नहीं था करके, समझ रहे हो ना। तो एक बहुत सारे ऐसे होते हैं। तो मैं आपको बोलूँगा पेनी स्टॉक्स है, रिस्क है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा एनालाइज करो, फंडामेंटली देखो कंपनी को और फिर आगे बढ़ने की कोशिश करो, बस इतना ही बोलूँगा मैं आपको। अब देखो यहाँ पर सिंपल, पहले प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देखते हैं। देखो भाई दो तीन चीज़ों को देखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंपनी डेट में डूबी, आप पाँच रुपये का शेयर खरीदो कोई दिक्कत की बात नहीं है, दो रुपये का शेयर खरीदो कोई दिक्कत की बात नहीं है, या पाँच सौ रुपये का शेयर खरीदो कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन पहले ये चीज़ें आपको देखना जरूरी है, कहीं कंपनी कर्ज में तो नहीं डूबी हुई है, कहीं ऐसा नहीं कल के कम डेट में कंपनी कर्ज अपना पैसा चुकाते चुकाते। आप चाहते हो क्या कि आपने किसी आपने किसी कंपनी में पैसा डाला, सही है, इन्वेस्टमेंट किया, और वो कंपनी आपका पैसा लेके बैंक को जाके दे देती है। अब क्यों देती है भाई? क्योंकि उनको डेट चुकाना है ना, समझ रहे ना। बदले में कंपनी ने आपको क्या दिया, भाई आप मेरी हिस्सेदारी रख लो। प्रमोटर्स को, मैनेजमेंट को, सबको पता है भाई मेरी कंपनी तो डूबने वाली है, इनको हिस्सेदारी दे दो, क्या फर्क पड़ता है, पैसा तो दे रहे हैं ना वो, और वो भी मतलब एकदम प्रीमियम लेवल पे पैसा दिया जा रहा है, नो बार्गिन है वहाँ पर, कोई बार्गिन नहीं है, और वो डायरेक्ट जाकर बैंक को दे देंगे। तो क्या होता है कि आपके पैसे से बैंक का जो है लोन, जो इंटरेस्ट है, उसको चुकाया जाता है। और भाई इधर लोग फंस जाते हैं, ये तो सोचते हैं कि भाई मैंने तो कंपनी में निवेश किया है, तो ऐसा मत कीजिएगा। तो सबसे पहले तो देख लो प्रमोटर्स और केवल पब्लिक, केवल दो ही लोग हैं यहाँ पर, फॉरेन डोमेस्टिक कोई भी नहीं है यहाँ पर, या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर कोई भी नहीं है, ना ही म्यूचुअल फंड। प्रमोटर्स के पास पहले 26% ही था, देख लो अभी ये जो मार्च के बाद जो नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट जून आया था ना, लगभग वहां पर प्रमोटर्स ने लगभग ये जो स्टॉक्स में 52% अपनी हिस्सेदारी कर ली है। हालांकि पहले पब्लिक के पास कितना था, तो पहले पब्लिक के पास लगभग अगर देखोगे तो लगभग 73% हिस्सेदारी थी, जिसमें से लगभग अभी पब्लिक के पास आधा से भी कम है, लेस देन यहाँ देख सकते हैं लगभग 47% ही है यहाँ। कंपनी की पॉजिटिविटी, भाई कंपनी की दो पॉजिटिविटी यहाँ पर केवल देखने को मिल रही है। पहला तो company is almost debt free, एकदम Debt free है, कोई टेंशन की बात नहीं है, ऑलमोस्ट Debt free है समझ लो, एकदम हो ही गई। और उसके बाद प्रमोटर्स होल्डिंग है, यहाँ देख सकते हैं increase by 26% over last quarter. जो अभी क्वार्टर जो गया ना उसी में, अभी ये जो क्वार्टर आने वाला है ना नेक्स्ट मंथ, या हो सकता है कि एक दो महीने में इस कंपनी का दोबारा क्वार्टर रिजल्ट आते हुए नजर आएगा, तो कंपनी वाले को पता है कि मेरा क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन आने वाला है, तो पहले से तैयार। और इस कंपनी का Market कैप तो देखो लगभग 4 से 500 करोड़ के आसपास है। ऐसा नहीं है कि 50 करोड़ या 100 करोड़ का Market कैप है, 500 करोड़ के आसपास कंपनी का Market कैप होने वाला है, जो कि मतलब बहुत अमेजिंग है, अच्छा है, 500 करोड़ मतलब अच्छा है। देखिए मैंने आपको जो मेन पॉइंट मैंने आपको बताया, कंपनी में प्लेज है ही नहीं, प्लेज है ही नहीं। हालांकि एक बार इस कंपनी ने तो स्टॉक स्प्लिट भी दे रखा है, बताओ इस कंपनी ने स्टॉक स्प्लिट भी दे रखा है 2016 में, मतलब एक के बदले इसने जो है 10 शेयर दे रखे हैं 2016 में ये कंपनी ने ये दे रखा। और भाई इनसाइडर ट्रेडिंग की तो बात ही मत करो, इनसाइडर ट्रेडिंग में यहाँ पर देखोगे तो किसी ने भाई 4 करोड़ शेयर खरीदे हैं, लगभग 4 करोड़ 80 लाख शेयर खरीदे हैं, 8 करोड़ मतलब बहुत, मतलब अब जिनको भाई देखो छोटा था ना प्राइस में छोटे थे, तो जब छोटा था तो लोगों ने करोड़ों शेयर उठाना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि छोटा प्राइस है, समझा करो प्राइस छोटा है। अगर मान लो आपको 1 रुपये का शेयर देखने को मिलेगा, जो बड़े-बड़े लोग होते हैं वो करोड़ों तो उठा ही लेंगे, है कि नहीं? तो करोड़ों शेयर उठाया जा रहा है यहाँ पर, ये तो इनसाइडर ट्रेडिंग बताया जा रहा है। जब बल्क डील हुआ तो यहाँ पर देख सकते हैं लगभग 1 करोड़ से भी ज़्यादा है, 70 लाख यहाँ पर देख सकते हैं, 60 लाख, और बेचने वाले भी मतलब कुछ लोग हैं, एक लोगों ने बेचा तो 3-4 लोगों ने दबोच लिया, यहाँ पर खरीदा है। मनी मनी कंट्रोल के ऑफिशियल वेबसाइट पे बताया जा रहा है कि ये स्टॉक हम लगभग 100% खरीद सकते हैं, ना ही हमें होल्ड करना है, ना ही हमें सेल करना है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, दोनों चीज़ें देख सकते हैं, मतलब केवल खरीदना ही है। इससे ये पता चलता है कि जिस तरीके से केवल लास्ट क्वार्टर में ही प्रमोटर्स ने 25 से 26% हिस्सेदारी उन्होंने बढ़ाई है, इसका मतलब ये क्या है कि वो लगभग 2-4 रुपये के लिए काम कर रहे हैं, वो लोग बड़े प्लेयर होते हैं, मतलब वो लंबा और मोटा पैसा कमाना चाहते हैं दूर दूर तक। ये कंपनी ना रिस्क और रिवॉर्ड को ना मतलब बैलेंस कर रही है। देखो रिस्क अगर आपको मान लेते हैं कि अगर आपने 100 रुपये इन्वेस्टमेंट किया, अगर वहां पर आपका रिस्क है, मान लेते हैं कि हो सकता है कि 40 या 50 रुपीज़ हो सकता है कि आपका नुकसान हो जाए, लेकिन ये चांसेस है कि 60% चांसेस है कि आपको प्रॉफिट मिल सकता है। तो इसको बोलते हैं रिस्क एंड रिवॉर्ड को बैलेंस करना, किस तरीके से सबका अलग अलग होता है। तो भाई यहां पर देखोगे तो कंपनी के पास एलेवेंथ स्ट्रेंथ है, एलेवेंथ, और देख सकते हैं कंपनी का वीकनेस केवल 4 है, ओनली 4 वीकनेस कंपनी के पास है। हाँ, अपॉर्चुनिटी भी है कंपनी के पास जो कि 4 है, और थ्रेट भी है केवल 2 है। अगर देखेंगे यहाँ पर तो कुछ ज़्यादा मतलब कंपनी में प्रॉब्लम नहीं है, ज़्यादा मुझे लगता है कि अपॉर्चुनिटी और स्ट्रेंथ ही देखने को मिल रहा है यहाँ पर कंपनी के सामने। तो ये रहा Mangalam Industrial फाइनेंस लिमिटेड आपको देखने को मिल रहा है। मैंने आपको सारी चीज़ें बताई है। देखो ये पाँच रुपया का जो शेयर है कल को पचास रुपये भी हो सकता है, पचास रुपये भी हो सकता है। मैं इस वजह से बोल रहा हूँ क्योंकि जिस तरीके से प्रमोटर्स ने बाइंग की है ना, यहाँ पर खरीदा है ना माल, उस तरीके से मैं आपको बोल रहा हूँ, सोच लो। तो भाई कॉन्फिडेंस प्रमोटर्स का गजब है यहाँ पर। तो पाँच रुपये का शेयर अगर पचास रुपये हो जाए तो कुछ अलग ही मज़ा आएगा यहाँ पर। और सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि ज़्यादातर प्रॉफिट उनको होने वाला है जिन्होंने पहले से खरीद रखा है। एक साल में देखोगे तो लगभग पंद्रह से सोलह सौ परसेंट यहाँ पर देख सकते हो प्रॉफिट देखने को मिला। हालांकि पिछले पाँच दिनों में एक बार खरीदने का भी मौका मिला था, देख सकते हो यहाँ पर एक बार खरीदने का मौका मिला था यहाँ पर। तो जब भी लोअर सर्किट लगे ये स्टॉक में, जब भी लगे तो ही आपको खरीदने का मौका मिल सकता है। जितनी भी पब्लिक है सभी ने ऑलरेडी जो है वहाँ पर ऑर्डर लगा रखा है, जितने भी लोग हैं सभी ने वहाँ पर ऑर्डर लगा रखा है। तो मैं आपको बोलूँगा बहुत सारे यहाँ पर जो है स्मार्ट पे स्मार्ट लोग हैं, स्मार्ट इन्वेस्टर है, वो लोग यहाँ पर पहले से मौका लगा रखे। तो मैं आपको बोलूँगा जब भी यहाँ पर लोअर सर्किट मिले, ये मत सोचिएगा कि पाँच रुपये का शेयर कल को दस रुपये हो जाए तो थोड़ा रिस्क हो सकता है, होगा। लेकिन मैं आपको बोलूँगा देखो दो चीज़ों मैंने आपको बोला, risk and reward, penny stocks है, पैसा डूब भी सकता है या फिर हो सकता है कि यही पाँच रुपये का स्टॉक कभी मोटा मुनाफा भी दे सकता है। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो आज मैंने बोला आपको कि सैटरडे संडे था तो मार्केट का हॉलीडे था, तो सोचा कुछ नया देखा जाए, रिसर्च किया जाए, कुछ ऐसे स्टॉक्स को पकड़ा जाए जो लगभग हमारे आजू बाजू ना हो, अभी जिसके बारे में हमने आज तक डिस्कस नहीं किया, हो सकता है वो हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी बन सकता है। अब देखो अपॉर्चुनिटी हो या थ्रेट, लेकिन हमारा तो काम है ना रिसर्च करना, नए कंपनी को ढूंढना, देखना क्या सही क्या गलत है। बाकी मर्जी आपकी है, यहाँ पर मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आप क्या करते हो। अगर आप पैसे भी लगाते हो तो मैं आपको बोलूँगा सोच समझ के छोटे छोटे पैसे लगाया करो, सौ दो सौ, सौ दो सौ, पाँच सौ रुपये करके लगाया करो, बस इतना छोटा पैसा लगाओ। देखो राकेश झुनझुनवाला का देखो इन्वेस्टमेंट करने का स्ट्रेटजी, उनके पास लगभग इक्कीस हज़ार करोड़ है। इक्कीस हज़ार करोड़ में से वो कितना पैसा लगाते हैं पेनी स्टॉक्स में, आपको पता है? पेनी स्टॉक्स में लगाते हैं, लेकिन वो केवल लगभग कम से कम तो पचास करोड़ लगाएंगे या कम से कम दो सौ करोड़ के आसपास लगाएंगे, बस इससे ज़्यादा नहीं लगाएंगे। इसका मतलब समझ रहे हो आप, पचास करोड़ दो सौ करोड़ का मतलब समझ रहे हो आप, मतलब एक परसेंट भी उन्होंने नहीं, नहीं लगाया भाई, एक परसेंट भी सही से उन्होंने नहीं लगाया। बताओ, मतलब एक परसेंट का मतलब जिनके पास एक लाख रुपए है उनको केवल एक हज़ार रुपये डालना है या पाँच सौ रुपये ही डालना है, सोच लो। इस तरीके से अगर मान लेते हैं एक लाख रुपए है राकेश झुनझुनवाला के पास, तो उन्होंने केवल जो है उन्होंने पाँच सौ रुपये ही डाला पेनी स्टॉक्स में। डूबे तो डूबने तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, नहीं तो पाँच सौ रुपये अगर कल को पाँच रुपये बना देता है तो और पैसे डालूंगा, ये उनका स्ट्रेटजी है। तो इस तरीके से काम करो, नहीं तो कल को पाँच सौ रुपये डूब जाता है राकेश झुनझुनवाला का तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये बता रहा हूँ। मतलब जीरो पॉइंट कुछ परसेंट में खरीदा जाता है, जीरो पॉइंट जीरो हो सकता है कि फाइव परसेंट या कभी हो सकता है छोटे छोटे परसेंटेज में खरीदते हैं वो। मैं एक बार फिर बोल रहा हूँ, रिस्क काफ़ी ज़्यादा होता है पेनी स्टॉक्स में, लेकिन फिर भी सोच समझ के काम करो। आपको बहुत सारे बार डिस्क्लेमर दिया जाता है और बताया जाता है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह है ना बहुत छोटे हैं भाई, डीमेट अकाउंट तो फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग एंजल अब एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकर देखने को मिला। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।